हेलो दोस्तों, तो guys welcome to my first premiere video. ये प्रीमियर वीडियो मैंने इसलिए रखा है क्योंकि ये जो अनबॉक्सिंग आप देखने जा रहे हो ये इंडिया की फर्स्ट अनबॉक्सिंग होगी। हाँ गाइज, इंडिया में ये हेडफोन्स की अनबॉक्सिंग नहीं हुई है अभी तक और वर्ल्ड में भी ये फोर्थ या फिफ्थ होगी I guess. यकीन ना हो तो आप खुद यूट्यूब पे सर्च करके देख लो। तो गाइज ये हेडफोन लॉन्च हुए थे प्राइम डे सेल पे, आपको याद होगा दो दिन की सेल आई थी अमेजॉन पे प्राइम डे की, वहाँ पे ये हेडफोन्स लॉन्च हुए थे। ये एक Special Edition हेडफोन है जिसका ओरिजिनल प्राइस फिफ्टीन थाउजेंड आप देख सकते हो, लेकिन ये हेडफोन मुझे पड़ा seven thousand four hundred ninety rupees में। हाँ गाइज, फिफ्टी परसेंट ऑफ में ये हेडफोन मुझे पड़ा, तो मैंने वहीं से बाय कर लिया। तो इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस मैं आपको बता दूं तो ये हेडफोन आता है एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन के साथ में, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ओ का वर्जन है इसमें, और इसके साथ आपको मिलेगा ए पी टी एक्स और A P T X low latency का सपोर्ट। और ड्राइवर इसकी बात करें तो इसके ड्राइवर्स हैं थर्टी टू मिलीमीटर्स के। चलो यार पहले फटाफट से हेडफोन को बाहर निकालते हैं, इसका लुक देखते हैं, उसके बाद मैं इसके और फीचर्स कुछ बताऊंगा जो कि काफ़ी अच्छे फीचर मुझे लगे, वो सब चीज़ें भी मैं बताऊंगा। पहले हेडफोन्स को देखते हैं। ये लो लाइट में मैंने वीडियो शूट किया, लेकिन आप टेंशन ना लो, मैंने ब्राइट लाइट में भी शूट किया है, वो भी मैं आपको दिखा दूंगा। पहले ये हेडफोन को यहाँ पे अनबॉक्स करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि ये sennheiser की तरफ से Special Edition हेडफोन्स लॉन्च किया गया था। इससे मिलता जुलता जो आपको हेडफोन देखने को मिलेगा वो है H D four fifty B T, लेकिन इसका वर्जन है H D four fifty eight B T, मतलब ये उस वाले वर्जन से थोड़ा सा अच्छा है। और रही बात अवेलेबिलिटी की, तो आप इसे आसानी से अमेजॉन से परचेज कर सकते हो जब भी वो अवेलेबल होगा। अभी ये आउट ऑफ स्टॉक है। तो गाइज ये देखो अंदर कुछ इस तरह से पैक्ड है हेडफोन। तो एक सेकेंड मैं इसे बाहर निकालता हूँ और अंदर देखते हैं और क्या क्या है। तो अंदर आपको कुछ केबल्स वगैरह मिलेंगी, तो दो केबल आपको मिलेगी, एक चार्जिंग केबल होगी और एक ऑक्स केबल होगी। तो चार्जिंग अडेप्टर कोई नहीं दिया गया है, तो ठीक है कोई बात नहीं, आजकल हेडफोन के साथ कहाँ ही चार्जिंग अडेप्टर आपको मिल रहा है। तो गाइज ये देखो, ये रहा हमारा हेडफोन जो कि अभी फोल्डेड है। इसे पूरा स्ट्रेट करके देखते हैं कि यार ये बिल्ड क्वालिटी तो काफ़ी सही लग रही है मुझे, और रेड क्रोमिंग इसकी बहुत ही अच्छी लग रही है जो रेड क्रोमिंग की गई है इस पर। तो अंदर कप्स दिए गए हैं ताकि आपका कुशन जो है वो श्रिंक ना हो जाए, उसके लिए सही है यार, पैकिंग तो काफ़ी सही थी। और ये देखो यार बिल्ड क्वालिटी भी काफ़ी सही है, स्ट्रेच कर सकते हो आप। और यहाँ पे माइक दिया गया है आपको नॉइज़ कैंसिलेशन के लिए, ये आप देख सकते हो। तो नॉइज़ कैंसिलेशन का सीन क्या होता है कि आपको जो बाहर से नॉइज़ आती है जितनी, वैसी ही ये एक नेगेटिव नॉइज़ बना के उसे कैंसिल कर देता है। तो जैसे प्लस माइनस का सीन होता है, एक नंबर टेन है, आपको टेन ही नेगेटिव लाना होगा उसे कैंसिल करने के लिए, सेम वही सीन होता है। सो गाइस इस हेडफोन को यूज़ करते हुए मुझे दो दिन हो गए। अब मैं आपको अपना रिव्यू इसका दे देता हूँ कि ये हेडफोन वर्थ it है, वैल्यू फॉर मनी है, नॉइज़ कैंसिलेशन कैसा है, सब कुछ बताऊंगा। लेकिन बात करते हैं इसके कुछ स्पेशल फीचर्स के बारे में।
तो गाइस इसके सारे पोर्ट्स और कीज़ वगैरह राइट साइड में दे रखी हैं। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो की है ये पावर ऑन ऑफ और नॉइज़ कैंसिलेशन की है। इसको होल्ड करोगे तो पावर ऑन हो जाएगा और वापस से होल्ड करोगे तो पावर ऑफ हो जाएगा। बाकी आपको ऑक्स पोर्ट मिलता है, charging port, type C charging port मिलता है और नीचे ये देखो तो आपको ये वॉल्यूम अप और डाउन की मिलती है। यहाँ पर आप देखो तो ये जो स्लाइडेड की है ये पॉज, नेक्स्ट और प्रिव करने के लिए है। सॉन्ग जब भी आप सुनते हो तो पॉज, नेक्स्ट, प्रिव आप यहीं से कर सकते हो। बाकी ये जो की है ये पेयरिंग की है और ये गूगल असिस्टेंट वगैरह भी आप इससे होल्ड करोगे तो इनेबल कर सकते हो, गूगल असिस्टेंट या जो भी आप डिफ़ॉल्ट बाई सेट कर दो। तो बात करते हैं इसकी ऑक्स केबल की, तो ऑक्स केबल भी इसकी काफ़ी क्वालिटी अच्छी है, ब्रेडेड नहीं है लेकिन फिर भी क्वालिटी काफ़ी सही लगी मुझे। और सबसे अच्छी चीज़ कि आपको साइज़ का कोई इशू नहीं कि हाँ छोटा सा ऑक्स केबल बस नाम करने के लिए दे दिया, आपको काफ़ी लंबी केबल मिलती है, I guess one metre या वन मीटर से बड़ी आपको केबल मिलती है। तो आप अपने लैपटॉप या पीसी में भी प्लग करके और एक आध मीटर दूर बैठ के खेल सकते हो आराम से। और मैं बात करूँ इसके पाउच बैग की, तो ये मुझे कुछ खास नहीं लगा यार, मतलब प्रोटेक्शन के नाम पे तो कुछ ही नहीं है, सिर्फ आप इसमें रख सकते हो अपना हेडफोन। तो यार थोड़ा सा एक अच्छा पाउच देना चाहिए जिसमें प्रोटेक्शन अच्छी हो सके। खैर कोई नहीं, फ्री में मिला है तो अब क्या ही कर सकते हैं। और इसके ईयर कफ्स की क्वालिटी तो बहुत ही सही है यार, आपको कान में बहुत ही रिलैक्सिंग फील होगा, इतना मैं बता देता हूँ। और आप नीचे नेक पे भी रखते हो तो भी आपको ये इरीटेट नहीं करते, बिल्कुल ही आसानी से आप देख सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। सो नॉइज़ कैंसिलेशन की बात करूँ तो यार इसका नॉइज़ कैंसिलेशन काफ़ी तगड़ा है। आप घर में रहते हो तो आपको नहीं पता चलेगा, आप थोड़ा सा बाहर जाओगे, क्राउडेड एरिया में जाओगे या ट्रैवल करोगे फ्लाइट वगैरह में तो आपको पता चलेगा। और सबसे सही चीज़ कि आप गाने ऑफ रख के भी नॉइज़ कैंसिलेशन ऑन कर सकते हो। लाइक आपको पढ़ाई वगैरह करनी है और आपको आसपास के साउंड से डिस्टर्बेंस हो रहा है तो ये आपके काम आ सकता है। नॉइज़ कैंसिलेशन ऑन करके गाने बंद करके पढ़ो आराम से यार। और सबसे सही चीज़ मुझे इसकी ये लगी कि आप एट ए टाइम दो डिवाइस कनेक्ट कर सकते हो। दो डिवाइस मीन्स कि आप अपने फ़ोन से कनेक्ट करके कुछ देख रहे हो, फिर तुरंत ही फ़ोन का पॉज करो, लैपटॉप का प्ले करके देखना शुरू कर दो, दोबारा से कनेक्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। वायरलेसली गेमिंग की भी बात करें तो ब्लूटूथ फाइव पॉइंट ओ का सपोर्ट है और A P x low latency का सपोर्ट भी इसमें है, तो उसकी वजह से वायरलेसली गेमिंग भी आप बहुत ही अच्छे से कर सकते हो। So guys, that's all about Sennheiser H D four fifty-eight B T. Hope you enjoy this video. Thank you so much for watching. I'll catch you in the next.